हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है मेरे अगर आप लोग बिजनेस करने के बारे में सोच रहे हैं तो आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बढ़िया बिजनेस आइडिया लेकर आया हूँ। इस बिजनेस आइडिया का नाम है सीएसपी ग्राहक सेवा केंद्र। फ्रेंड, इस बिजनेस को करके आप लोग नेम, फेम और मनी तीनों कमा सकते हैं। आपको सबसे पहले मैं बता देता हूँ सीएसपी होता क्या है। देखिए फ्रेंड, सीएसपी का फुल फॉर्म होता है कस्टमर सर्विस पॉइंट। ये कस्टमर सर्विस पॉइंट जो मेन ब्रांच होता है उसका एक छोटा सा मिनी ब्रांच होता है, जिसमें बैंक में जो भी सर्विसेज दी जाती है वो सभी सर्विसेज आप अपने कस्टमर सर्विस पॉइंट सीएसपी में दे सकते हैं कस्टमर को। इससे क्या होगा, आपको अच्छा खासा नाम होगा, लोग एज ए बैंकर आपको पहचानेंगे। तो आगे इसमें आपको बहुत ही अच्छा खासा कमीनी हो जाता है, जिस पे आपको हर प्रत्येक ट्रांजैक्शन या अकाउंट ओपनिंग पे आपको बैंक कमीशन भी देता है और कुछ फिक्स सैलरी भी कंपनी है जो देते हैं, जो भी हमारे C S P B C होते हैं उनको। तो इस वीडियो में मैं आपको ए टू जेड इस बिजनेस सीएसपी खोलने के रिगार्डिंग जानकारी देने वाला हूं, जैसे कि आप सीएसपी कैसे खोल सकते हैं, इसमें क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इसमें क्या-क्या रिक्वायरमेंट लगेंगे, क्या-क्या इंफ्रास्ट्रक्चर लगेंगे, इसका कमीशन स्ट्रक्चर भी मैं बता दूंगा कि कितना कमीशन किस सर्विस को आपको मिलने वाला है, और आपको कमीशन लिस्ट दिखा दूंगा ए टू जेड, और आपको लाइव पोर्टल पे भी एक बार मैं विजिट करके दिखा दूंगा कि S B I bank C S P कैसे दिखता है, कैसे वो काम करता है। तो चलिए इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपसे करूंगा रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, आगे मैं आप लोग को ए टू जेड जानकारी एक एक करके बता देता हूँ। तो फ्रेंड, अगर सर्विसेज की बात कर लें कि आपको जो सीएसपी मिलेगा उसमें क्या-क्या सर्विस आपको प्रोवाइड करने के लिए मिलेगा, उसमें देखिए फ्रेंड, आप कस्टमर का बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं, कैश विड्रॉल कर सकते हैं, अकाउंट ओपनिंग कर सकते हैं। अकाउंट ओपनिंग में आप सेविंग अकाउंट, जनधन, प्रधानमंत्री जनधन योजना अकाउंट ओपन कर सकते हैं, आरडी खाता, फिक्स डिपॉजिट सभी काम कर सकते हैं। उसके बाद मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। एईपीएस मतलब आधार एनेबल पेमेंट सिस्टम, जिससे कि अगर किसी भी बैंक का कस्टमर हो उसके खाते में अगर आधार कार्ड जुड़ा है तो आप उसका भी लेन देन कर सकते हैं, मतलब उसके खाते से बैलेंस इंक्वायरी कर सकते हैं, कैश विड्रॉल कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं। तो ये सब सर्विसेज आपको मिल जाता है। इसमें और भी कुछ सर्विस हैं जैसे मिल जाती है, जैसे लोन की सुविधा मिल जाती है, और आपको प्रधानमंत्री अटल पेंशन योजना मिल जाती है, सामान्य समृद्धि योजना मिल जाता है। तो ये सब सर्विसेज भी आपको इसमें मिल जाता है। आपको प्रत्येक सर्विस पे अच्छा खासा बैंक की तरफ से कमीशन दिया जाता है। चलिए अब आगे देख लेते हैं। आगे फ्रेंड आपको कुछ और सर्विस हैं जो दी जाती है इसमें। इसमें है बिल पेमेंट की सर्विस। बिल पेमेंट की सर्विस जैसे कि आपको D T H recharge, mobile recharge, data card recharge, postpaid और landline phone bill payment recharge, electricity bill payment कर सकते हैं, टिकट बुकिंग कर सकते हैं, पैन कार्ड की सर्विस दे सकते हैं, और जो भी इंश्योरेंस वगैरह है किसी भी, यदि आपको तो एसबीआई का सीएसपी लेते हैं, एसबीआई का इंश्योरेंस तो मिलेगा ही मिलेगा, उसका अदर भी कंपनी का आप इंश्योरेंस का प्रीमियम का कलेक्शन कर सकते हैं, इंश्योरेंस सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं।
आगे मैं दिखा देता हूँ और सर्विसेज वगैरह। आगे देख लीजिए इसका एलिजिबिलिटी क्या है, मतलब आपको ग्राहक सेवा केंद्र लेने के लिए क्या-क्या एलिजिबिलिटी चाहिए। एक्चुअली मैं फ्रेंड अभी मैं एक कंफर्म आपको बता दूं, मैं एसबीआई का स्पेशली बता रहा हूँ, मतलब same to same process other भी किसी बैंक का लीजिएगा सीएसपी उसमें यही चीज़ फॉलो होता है, दूसरा अदर कुछ फॉलो नहीं होता। तो एलिजिबिलिटी में देख लीजिए, एलिजिबिलिटी में आपको व्यक्ति जिसकी उम्र अठारह साल से ज़्यादा होना चाहिए, मतलब जो लेना चाहता है सीएसपी उसका मिनिमम एज एटीन ईयर्स होना चाहिए। उसके बाद रेसिडेंशियल या बिजनेस एड्रेस प्रूफ चाहिए, मतलब जहाँ आप सीएसपी लेना चाहते हैं वहाँ का आपको एक एड्रेस प्रूफ देना होगा, जैसे कि Aadhaar card, voter ID card, electricity bill, जो भी हो आप उसमें से एक दे सकते हैं। उसके बाद कम से कम मिनिमम आपका जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए टेंथ होना चाहिए, टेंथ का आपको मार्कशीट वगैरह या सर्टिफिकेट देना होगा। उसके बाद एक मेन जो डॉक्यूमेंट है वो है कैरेक्टर सर्टिफिकेट, जो पुलिस द्वारा वेरीफाई होता है, तो आपको एक कैरेक्टर, कैरेक्टर सर्टिफिकेट देना होगा, क्योंकि ये इसलिए बैंक वेरीफाई करती है कि आपके ऊपर कोई भी केस मुकदमा वगैरह झगड़ा वगैरह नहीं है, इसलिए वेरीफाई करती है। क्योंकि बैंक कभी भी जिसके ऊपर केस वगैरह हो या बैंक डिफॉल्टर हो उनको ये ब्रांच वगैरह सीएसपी नहीं देती है। उसके बाद बैंक अकाउंट डिटेल, आपको अपना एक कैंसिल चेक देना होगा या बैंक का पासबुक वगैरह पहले से जो खाता है उस बैंक में एसबीआई में है तो एसबीआई का आपको देना होगा। उसके बाद आपको पासपोर्ट साइज का कुछ फोटो वगैरह देना होगा। इतना डॉक्यूमेंट आपको मेनली मतलब लगेगा आपको सीएसपी लेते समय। अब आगे देख लेते हैं, आपको आपको रिक्वायर्ड इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं, मतलब आप अगर सीएसपी लेते हैं तो आपके पास क्या-क्या सामान होना चाहिए जिससे आप सीएसपी को सही से चला सकें। इसके लिए कम से कम आपको मिनिमम सौ वर्ग फुट का स्पेस होना चाहिए, मतलब सौ स्क्वायर फुट का आपका जगह होना चाहिए, जो भी रूम हो जो भी स्पेस हो इतना चाहिए। उसके पास आपको एक डेस्कटॉप या लैपटॉप, आपको भी पता है काम करने के लिए आपको लैपटॉप या डेस्कटॉप की जो ज़रूरत पड़ेगी। इंटरनेट कनेक्टिविटी, जिसके लिए आप ब्रॉडबैंड या डोंगल या अपने मोबाइल के भी वाईफाई से हॉटस्पॉट से यूज कर सकते हैं, ये चीज़ चाहिए। उसके बाद एक स्कैनर चाहिए, प्रिंटर चाहिए, जो ले सकते आपको भी पता है, किसी को अकाउंट खोलिएगा तो स्कैन करके डॉक्यूमेंट अपलोड भी करना चाहता है, प्रिंट आउट भी करना रहता। उसके बाद एक बायोमेट्रिक स्कैनर होना चाहिए, जैसे कि मर्फो हुआ, मंत्रा हुआ, स्टारटेक, मतलब किसी का भी एक आपको फिंगरप्रिंट डिवाइस चाहिए जिससे भी कस्टमर का फिंगर रख के आप उसका ट्रांजैक्शन कर सके या अकाउंट ओपनिंग कर सके। तो ये सब चीज़ें आपको इंफ्रास्ट्रक्चर में चाहिए। इसके लिए कम से कम कुछ पैसे आपको इन्वेस्ट करने पड़ सकते हैं, जितना आपको देख लीजिए आपके मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके पास पैसे नहीं है तो जिस बैंक का आप सीएसपी ले रहे हैं उस बैंक से लोन भी प्रोवाइड आपको किया जाता है। जो भी हमारे सीएसपी बीसी होते हैं उनको लोन भी मिल सकता है। इसके लिए इसके लिए आपको ढाई लाख तक अप्रॉक्स लोन मिल जाता है, जिससे लेके आप सामान वगैरह में इन्वेस्ट कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए इसके बारे में जानकारी लेना है लोन के बारे में तो अपना जिस ब्रांच से आपने सीएसपी लिया है उस ब्रांच मैनेजर से जाकर कांटेक्ट कीजिए, वहाँ पे आपको पूरा डिटेल बता दिया जाएगा।
अब देख लीजिए फ्रेंड, मैं सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये बता देता हूँ आपको कि सीएसपी प्रोवाइडर कंपनी माने किस कंपनी से आप कांटेक्ट कीजिएगा कि आपको सीएसपी मिल जाएगा। देखिए फ्रेंड, कुछ मेन कंपनियाँ हैं जो इंडिया में जो सीएसपी प्रोवाइड करती है, उनका मैं नाम दे रहा हूँ। और सबसे पहले एक नोट करने वाली बात आप नोट कर लीजिएगा फ्रेंड, बहुत से कंपनियाँ जो भी मैंने नाम अभी नीचे दे रखा है, आप लोग देख लीजिए इसमें, इसके बहुत से कंपनियाँ जो है फ्रॉड कंपनी है, जो फ्रॉड सेम टू सेम आपका नेम रख के आपको ऑनलाइन काम कर रहे हैं। बट आपको फ्रॉड कंपनी के कभी भी चक्कर में नहीं पड़ना है, नहीं तो आपको ठगी के शिकार हो जाना होगा। इसके लिए आपको सबसे पहले उस कंपनी के बारे में सही से जांच पड़ताल करना है। और आपको एक बात मैं बता दूं, कोई भी कंपनी डायरेक्ट आपको सीएसपी नहीं दे सकती है। सबसे पहले अगर आपको सीएसपी लेना है तो जिस ब्रांच का आपको लेना है, जैसे कि आपको एसबीआई का लेना है तो आप अपने नज़दीकी एसबीआई ब्रांच में जाइए, वहाँ से अपने बैंक मैनेजर से मिलिए, उनसे बोलिए कि सर मुझे भी सीएसपी लेना है, मुझे आपके बैंक में एज ए बीसी काम करना है। अगर उनके पास सीट खाली होगा उस जगह के लिए तो आपको अप्रूवल दे देंगे, एक नोटि लेटर पैड पर आपको नोटिफिकेशन लेटर लिख के दे देंगे, जिससे आपको अप्रूवल मिल जाता है। तब आपको कोई भी इस कंपनी से आप कांटेक्ट कीजिएगा, आपको सीएसपी इजीली मिल जाएगा। क्योंकि जब तक बैंक मैनेजर का अप्रूवल नहीं मिलेगा, आरओ ऑफिस से अप्रूवल नहीं मिलेगा, तब तक आप सीएसपी कितना भी कंपनी कुछ भी कर ले, सीएसपी आपको नहीं मिल सकता है। तो सबसे पहले आपको मेन काम सीएसपी लेने से पहले आपको अपने नियरेस्ट जो भी ब्रांच है वहाँ पर विजिट जरूर करना होगा। देखिए मेन जो कंपनी है जो प्रोवाइड करती है सीएससी, सीएससी का फुल फॉर्म होता है कॉमन सर्विस सेंटर। एक्चुअली ये फ्रेंड ये सरकार का टाई अप कंपनी है जो सरकार ज़्यादातर इसको रन कराती है। ये कंपनी बहुत ही जेन्युइन कंपनी है, इसमें कोई भी डाउट नहीं है। इस कंपनी से मिलता है तो बेहिचक आप ले सकते हैं, कहीं कोई भी डाउट नहीं है। इस पर इसके बहुत ऑलरेडी बहुत से सीएसपी पूरे ओवरऑल इंडिया में चल रहे हैं, जो बहुत ही अच्छा सर्विस देती है, अच्छा कमीशन भी देती है, सैलरी भी अच्छा देती है ये कंपनी। उसके बाद दूसरी कंपनी है, आगे मैं आपको लाइव ले चल कर पोर्टल पर विजिट करके दिखा दूंगा इन कंपनियों को कैसे कैसे इन लोगों का क्या है। आगे दूसरी कंपनी है Sanjeevani dot O R G. Friend ये कंपनी का बहुत ही जलफास कंपनी भी खुल चुकी है, उनसे बच कर रहिएगा जलफासी कंपनी से। संजीवनी डॉट ओ आर जी करके ही वेबसाइट पर जाइएगा, वहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से जाके इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं कि हाँ सर मुझे सी एस पी चाहिए इस लोकेशन के लिए, तो अगर होगा तो आपको ये प्रोवाइड कर देगा। उसके बाद एक सेव कंपनी है, वहाँ से भी आप ले सकते हैं। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन भी बहुत अच्छी कंपनी है जो पूरे ओवरऑल इंडिया में आपको सी एस पी प्रोवाइड करती है, सभी कंपनियों का S B I, P N B वगैरह सबका ये प्रोवाइड करती है, तो इनसे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आगे मैं आपको लाइव पोर्टल पर ले चल के ए टू जेड जानकारी दे दूंगा इसके बारे में। उसके बाद एक बैंक मित्रा करके कंपनी है और पे पॉइंट इंडिया, ये सब कुछ अच्छी कंपनियाँ हैं जो सच में ये सी एस पी प्रोवाइड करती है। इनका बहुत से सी एस पी रन हो रहे हैं पूरे ओवरऑल इंडिया में। तीन कंपनियों का आप जाइएगा वेबसाइट पे, वहाँ पे आपको इनका कॉन्टैक्टर्स वगैरह सब कुछ मिल जाएगा, ए टू जानकारी वहाँ से लेके आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बट इनसे कांटेक्ट करने से पहले आपको अपने जिस ब्रांच का सीएसपी लेना है वहाँ पे जरूर कांटेक्ट करना होगा, तभी आपको सीएसपी मिल जाएगा, क्योंकि इस समय इतना आसान से आसानी से सीएसपी मिलना पॉसिबल नहीं है आपके लिए। इसके लिए बहुत आपको चक्कर लगाना होगा, दौड़ दौड़ धूप करना होगा, तभी आपको सीएसपी मिल पाएगा।
आगे मैं दिखा देता हूँ। आगे मैं देख लीजिए सीएसपी का फुल फॉर्म क्या होता है। सीएसपी का फुल फॉर्म मैंने ऑलरेडी पहले ही बता दिया, कस्टमर सर्विस पॉइंट होता है, जिसे ग्राहक सेवा केंद्र हिंदी में हम लोग कहते हैं। आपको जो भी जानकारी मैं पीछे दिया हूँ, अगर उसका डिटेल में जानकारी लेना है तो एक वेबसाइट आइएगा, यहाँ पे सीएसपी ग्राहक सेवा केंद्र की पूरी जानकारी मिल जाएगी कि सीएसपी ग्राहक सेवा केंद्र होता क्या है। देखिए यहाँ पे पूरा हिंदी में आपको मिल जाएगा, हिंदी में आप पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे ए टू जेड जानकारी इसमें मिलेगा, कैसे आपको कितना सैलरी मिलता है, आपको क्या कितना तक कमा सकते हैं, ग्राहक सेवा केंद्र में क्या क्या सुविधा मिलती है, आपको बिल पेमेंट सर्विस हो, एलिजिबिलिटी क्या क्या चाहिए, पूरा डिटेल में इस पर लिखा हुआ है। आप लोग आके आसानी से इसको पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, तब जाके आप सीएसपी ले सकते हैं। देख सकते हैं फ्रेंड कहाँ कहाँ सब लेंगे, सभी कंपनियों का भी यहाँ पे नाम मिल जाएगा, यहाँ पे लिंक भी मिल जाएगा। तो इस वेबसाइट पे एक बार विजिट करके जरूर इसके बारे में जानकारी पढ़ लीजिएगा। देख लीजिए यहाँ पे इस वेबसाइट पे आके इस पोस्ट को जरूर पढ़िएगा, सीएसपी ग्राहक सेवा केंद्र की पूरी जानकारी। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहाँ से क्लिक करके आप लोग आसानी से आके इसे पढ़ सकते हैं। तो चलिए मैं कुछ अच्छे कंपनियों का भी लिंक मैं खोल के दिखा देता हूँ कि कैसे उन लोगों का रजिस्ट्रेशन सीएसपी कैसे देते हैं। जैसे कि देखिए फ्रेंड, ये है सीएससी। सीएससी के बारे में बताया, ये सरकारी कंपनी है, ये सीएसपी देती है। यहाँ पे बहुत से कंपनियों को सीएसपी देती है, जैसे कि S B I, P N B, H D F C, Axis, ऐसे सभी बैंकों का ये सीएसपी पड़ता है। यहाँ पे कुछ नहीं करना रहता है, इसके लिए आपको थोड़ा सा स्टेप कुछ फॉलो करना होगा। सबसे पहले आपका इसका वीएलई बनना होगा, विलेज लेवल एंटरप्रेन्योर। अगर वीएलई आप हैं, इसका सीएससी सेंटर लिए हैं, तभी आपको ये सीएसपी दे पाएंगे, अदरवाइज आपको डायरेक्ट सीएसपी नहीं मिल सकता है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे आके वीएलई रजिस्ट्रेशन में क्लिक करना होगा, ऐसे करके रजिस्ट्रेशन करना होगा। ऐसे आप रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते जब तक इसका आप सीएससी से सीएससी का आईडी नहीं ले पाइएगा तब तक। तो यहाँ से आप लेके सीएससी के थ्रू आप बैंक ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर पार्टनर बैंक इनके हैं सभी बैंक। उसके बाद दूसरी कंपनी आती है संजीवनी। ये फ्रेंड देखिए यहाँ पे इन्होंने सबसे पहले ही लिखा हुआ है नकली ठग और धोखेबाजों से सावधान। हाँ फ्रेंड, क्योंकि बहुत धोखेबाजी हो चुका है संजीवनी के नाम से, इसलिए इन्होंने पहले ही लगा के रखा हुआ है। ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, देख लीजिए एक बार, संजीवनी विकास फाउंडेशन बिहार। यहाँ पे आके इनसे कॉन्टैक्ट अस में यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा कॉन्टैक्ट अस का, यहाँ पे क्लिक करके इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। यहाँ देखिए इनका फ़ोन नंबर है, इनका एड्रेस वगैरह हर चीज़ है। देखिए पूरा मोबाइल नंबर इन्होंने दे रखा है, इनसे आके कॉन्टैक्ट कीजिए, इनसे बात कीजिए, सर हमको सीएसपी चाहिए, तो सीएसपी ये आराम से प्रोवाइड करिए। देखिए पूरे जितने भी स्टेट हैं उन्होंने लिस्ट दिया हुआ है किस किस स्टेट को ये कवर कर रहे हैं, उस स्टेट के भी आप हेड से जाके बात कर सकते हैं। यहाँ पर आइएगा तो पूरा डिटेल में आ जाएगा। जैसे बिहार को मैं खोलता हूँ तो देखिएगा बिहार के पूरे, देखिए यहाँ पर पूरा जितना डिस्ट्रिक्ट है, कौन सा डिस्ट्रिक्ट इनका अंदर में, सबका phone number, mobile number A to Z जानकारी यहाँ से मिल जाएगा। तो आराम से यहाँ पर आके मोबाइल नंबर आप निकाल लीजिएगा और जो भी इसके अधिकारी हैं उनसे बात कीजिएगा, सर हमको सी एस पी इस लोकेशन के लिए चाहिए, तो आगे डिटेल वगैरह सब कुछ आपको बता देंगे। ये एक बहुत ही अच्छी जेन्युइन कंपनी है। एक और कंपनी जिसका नाम है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन का नाम I think आप लोग कहीं सुने होंगे पहले से। ये भी आपको एसबीआई का ग्राहक सेवा केंद्र प्रोवाइड करती है, पीएनबी का भी करती है। तो यहाँ से भी आपको इनका भी कॉन्टैक्ट अस पे क्लिक करके यहाँ से पूरी जानकारी यहाँ पे ले सकते हैं और इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट अस में आने के बाद यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर यहाँ मिल जाएगा। यहाँ पे देख लीजिए फ़ोन नंबर वगैरह यहाँ पे बहुत से आपको नंबर देख लीजिए मिल जाएगा। और नहीं मिलता है तो यहाँ पे कॉन्टैक्ट अस में क्लिक करके यहाँ पे आपको जो बनना है यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा, आपको बी सी पॉइंट लेना है, बिकम डिस्ट्रीब्यूटर बनना है, रिटेलर बनना है, सभी ऑप्शन है। तो यहाँ पर सेलेक्ट करके उसके बाद यहाँ पर जो भी नाम वगैरह एड्रेस वगैरह भर दीजिएगा, इनके पास ये डेटा चला जाएगा, आपसे कांटेक्ट कर लेंगे। नहीं कांटेक्ट कर पाते हैं तो आप यहाँ पर नंबर वगैरह है, सभी नंबर पर आप कॉल करके इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। एक तीसरा कंपनी है सी एफ। सी एफ भी आपको S B I, Punjab national, Gramin bank वगैरह, यूनियन बैंक सबका सी एस पी देती है, इनसे भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड, कांटेक्ट करने से पहले मैं बता, कभी भी किसी कंपनी को ऑनलाइन पेमेंट मत कीजिएगा जब तक एक बार कंपनी को विजिट कीजिए, विजिट कीजिएगा, इसका अधिकारियों से मिलिएगा, एक एग्रीमेंट साइन होता है, साइन कराइएगा। जब आपका सी एस पी कोड आ जाता है तभी पैसा आपको पे करना रहता है। यहाँ से इनसे भी कॉन्टैक्ट पर क्लिक करके इस वेबसाइट पर आके देखिए, यहाँ पर कॉन्टैक्ट का डिटेल है, आप कॉन्टैक्ट इनसे कर सकते हैं। ये सब कुछ कंपनियां हैं जो आपको सीएसपी प्रोवाइड करती है। तो चलिए मैं आगे आप लोगों को एक एसबीआई का पहले पोर्टल का लाइव दिखा देता हूँ कि एसबीआई जो सीएसपी पोर्टल होता है वो दिखता कैसे है। ये देखिए फ्रेंड, ये है रहा एसबीआई का पोर्टल, जहाँ से यहाँ पे आपको एक क्यूसट आईडी मिलेगा, यहाँ पर पासवर्ड आपको मिलेगा, यहाँ पे आपको लॉगिन करके काम करना पड़ता है। आगे लॉगिन कीजिएगा तो आपका आगे का पूरा प्रोसेस ओपन हो जाएगा। तो चलिए मैं आगे का भी आपको प्रोसेस दिखा देता हूँ कैसे देखता है एसबीआई का जब लॉगिन करते हैं पोर्टल, जो कि क्यूसक पोर्टल कैसे होता है। देखिए फ्रेंड, ये है आपको सामने देख लिया, अकाउंट वगैरह ओपनिंग ऐसे होता है। इसमें देख लीजिए, पूरा डिटेल में दिखा देता हूँ आपको। इसमें आपको माइक्रो एटीएम का पिन भी बना सकते हैं, एक डिवाइस मिलता है जिससे आप माइक्रो एटीएम का पिन बना सकते हैं। देख लीजिए, यहाँ से आप सी I F पे सर्च करके देखिए, ए पी एस ट्रांजेक्शन भी मिल जाता है आपको, यहाँ पे अकाउंट ओपनिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। ये लाइव पोर्टल है, आपको एस बी आई का देख सकते हैं, ऐसे वर्क करता है। यहाँ पर मनी ट्रांसफ़र का भी ऑप्शन है, मनी ट्रांसफ़र आप यहाँ से कर सकते हैं। देख लीजिए, लोन डिपॉजिट का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, लोन डिपॉजिट भी कर सकते हैं इससे। इसके बाद मैं आप लोग को एसबीआई के जो सीएसपी है उसमें कितना कमीशन क्या चीज़ का मिलता है वो कमीशन लिस्ट में आपको दिखा देता हूँ। देखिए फ्रेंड, ये कमीशन लिस्ट आपके सामने। देखिए, अगर अकाउंट ओपनिंग आप करते हैं रूरल एरिया में, अर्बन एरिया में करते हैं तो कस्टमर आपको सौ रुपये पे करते हैं, आपको जो कमीशन मिलता है पैंतालीस रुपये आपको मिलता है एक अकाउंट ओपनिंग में। वहीं आप रूरल एरिया में अगर अकाउंट ओपनिंग करते हैं तो आपको पच्चीस रुपये कमीशन मिलता है। वहीं ID printing free of cost करना रहता है, मतलब कस्टमर को जो पासबुक देते हैं वो फ्री में देना रहता है। ऑन डिपॉजिट आपको zero point two five percent आपको कमीशन मिलता है। वहीं मिनिमम मैंने एक रुपये मिलेगा, मैक्सिमम छः रुपये आपको मिलता है। वहीं कैश विड्रॉल पर जीरो पॉइंट फाइव परसेंट मिलता है और आपको रूरल एरिया में zero point three five percent मिलता है। रेमिटेंस पर एक हज़ार से अगर दस हज़ार तक करते हैं आपको एक परसेंट कमीशन दिया जाता है। और भी देख लीजिए, यहाँ पे पूरा ए टू जेड जानकारी इसमें दिया गया है, कितना बार कितना क्या है, आप डिटेल में देख लीजिए। यहाँ पे मेंटेनेंस बैलेंस भी रखा रखने पर आपको कुछ कमीशन दिया जाता है, देख सकते हैं आप।
और देखिए यहाँ पे मैंने जो आपको सैलरी की बात की थी, मतलब रूरल एरिया में आपका सीएसपी है तब आपको लगभग अप्रॉक्स पंद्रह सौ से दो हज़ार का मंथली भी आपको फिक्स दिया जाता है, जिससे कि आपको कुछ हेल्प मिल सके, आप अच्छा से काम कर सकते हैं। आप रेकरिंग डिपॉजिट कर सकते हैं, अकाउंट ओपनिंग, सब कुछ ए टू जेड जानकारी यहाँ पे दिया गया है। इस पीडीएफ फाइल में मैंने इसलिए आपको दे दिया है जिससे आप लोग देख सके, संतुष्ट हो सके। तो ये आपको इस पर इस तरह से आपको कमीशन मिलता है। फ्रेंड देखिए, कमीशन आपको ज़्यादा नहीं दिखाई रहा है, बट जो आपका वॉल्यूम ऑफ ट्रांजैक्शन होता है बहुत ज़्यादा होने की वजह से ये कमीशन अच्छा खासा आ जाता है। मतलब मैंने मेरे भी जानने पहचाने में बहुत से सीएसपी चलाने वाले हैं जिनका मैं देखता हूँ सैलरी मतलब कमीशन पर महीना तीस चालीस हज़ार रुपये आ ही जाता है। उन लोगों के पास बेस भी बन चुका है, कस्टमर बेस बहुत ज़्यादा है, इसलिए उन लोगों का तीस चालीस हज़ार आ जाता है। और कुछ अदर भी तरीके हैं जिससे वो लोग कमा लेते हैं। तो ये आपका कमीशन स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर रहा। तो इस वीडियो में मैंने आप लोगों को सीएसपी ग्राहक सेवा केंद्र की पूरी जानकारी दे दी है। अगर कहीं भी कोई भी जानकारी में आपको डाउट लगे, समझ ना आए, तो बेहिचक आप मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा, मैं ज़रूर आप लोगों का आंसर देने की कोशिश करूंगा। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो ज़रूर इस वीडियो को दोस्तों को व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर, जिनको ज़रूरी है, जो चाहते हैं कुछ करने के लिए, जो चाहते हैं सीएसपी हम खोल के अच्छा खासा कमाई, नेम फेम कमा सकें, उनको ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं हमेशा ऐसे ही नए नए वीडियो, अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहता हूँ, जिससे आप लोगों की सहायता हो सके।